एक बार की बात है, फुरफुरी नगर में मोटू और पतलू नामक दो अच्छे दोस्त रहते थे। मोटू, जो कि समोसों के दीवाने थे, और पतलू, जो कि बुद्धिमान और चतुर थे, बहुत ही अच्छे दोस्त थे। एक दिन उन दोनों की यात्रा एक अनोखी दुकान पर जा पहुंची जो जादुई आलू परांठ बेच रही थी। मोटू और पतलू ने वहां पर रुककर विचार किया कि क्यों न एक आलू परांठ खाया जाए। मोटू, वाह पतलू, देखो यहाँ जादुई आलू परांठ बिक रहे हैं। पतलू, हाँ मोटू, लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि यह वास्तव में जादुई है? मोटू, चलो देखते हैं। वे दुकान पर पहुंचे और एक जादुई आलू परांठ खरीद लिया। जैसे ही उन्होंने परांठ का एक टुकड़ा खाया, उनके सामने कुछ अद्भुत हो गया। परांठ के बाद मोटू का पेट खूब भर गया और पतलू को भी बहुत मजा आया। वे अद्भुत लग रहे थे, लेकिन एक समस्या थी, जब तक उन्हें परांठ का स्वाद मिलता रहा, तब तक वे भूल गए कि वे कहाँ खड़े हैं। जैसे ही उन्होंने वहां से निकलने की कोशिश की, उन्हें एक बड़े पेड़ के पास जाना पड़ा, जो कि काफी अजीब लग रहा था। वे उस पेड़ के नीचे बैठ गए। मोटू, पतलू, यह पेड़ अजीब लग रहा है। क्या यह भी जादुई है? पतलू, शायद। हमें यहाँ से निकलना चाहिए। वे पेड़ के पास से गुजरने की कोशिश कर रहे थे कि अचानक एक आवाज सुनाई दी। आवाज, अरे भाईजान, क्या तुम मुझे छोड़ दोगे? मोटू और पतलू ने चौंक कर देखा और उन्हें पेड़ की ओर देखने लगे। वहां एक बड़ा पेड़ था और उस पेड़ की एक शाखा पतलू की बाहों में ही गिर रही थी। पतलू, यह कैसे हो गया? पेड़, मेरी जड़ें बहुत गहरी हैं और मुझे छोड़ना मुश्किल है। मोटू, हम कैसे तुम्हें छोड़ सकते हैं? पेड़, मुझे जादू की आवश्यकता है, जो कि उस जादुई आलू परांठ में है। पतलू ने तुरंत उस आलू परांठ का टुकड़ा निकाला और पेड़ को दिया। जैसे ही पेड़ ने उसे खाया, उसकी शाखा फिर से वापस अपनी जगह पर आ गई। पेड़, धन्यवाद भाईजान, तुमने मुझे बचा लिया। मोटू और पतलू ने पेड़ के बात की पहचान की और वहां से जा निकले।